हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। फैंग दिखाया जाता है जो जिन के घर पर आकर पढ़ रहा होता है। जिन उसे जब पढ़ा रही होती है तो फैंग को कुछ भी नहीं समझ में आया था, जबकि जिंग ने उसको इतनी बार एक ही सेम टॉपिक को बताया था। यहाँ तक कि जिन के भाई को समझ आ गई थी। वो फैंग को बताने लगता है कि मुझे इतने टाइम से समझ आ गया पर आपको नहीं आया। ये कहकर पहले तो वो फैंग को एम्बेरस कर देता है, फिर कहने लगता है कि आपकी तरह हमारी फैमिली में कोई भी नहीं है तो आप कभी भी हमारी फैमिली का पार्ट नहीं बन सकते। अभी ये इतना ही कहता है तो जिन उसका मुंह बंद करवा देती है कि चुप करो, और फिर से उसको लास्ट बार पढ़ाना स्टार्ट हो जाती है कि तुम्हें दोबारा से समझा देती हूँ। इधर घर पर सुशाओ दिखाई जाती है जो टेबल पर एक एक चीज रख लेती है पढ़ने के लिए, क्योंकि उसने जाकर लिंजी के पास नहीं पढ़ना था, इसलिए वो अपने पढ़ने की तैयारी पहले डांस से करी होती है। ये देखकर लिंजी कहने लगता है कि तुमने कहा था कि तुमने मुझसे नहीं पढ़ना, क्या तुमने ये वाले स्टेप पढ़ने हैं? तो वह कहने लगती है कि तुम्हें क्या, तुम अपना काम करो ना, मैं पढ़ लूंगी। ये कहकर वो तो उसको वहाँ से भेज देती है और लिंजी भी अपने रूम में चला जाता है। अब लिंजी के रूम में जाने के बाद सुशाओ से बिल्कुल भी पढ़ा नहीं जा रहा होता। वो बाहर आकर अपने अंकल के पास बैठ जाते हैं और कहने लगते हैं कि आप मुझ पर नजर रखना ताकि मैं ना सोऊं। उसके अंकल कहते हैं कि हाँ हाँ मैं तुम पर नजर रखूंगा। फिर लिंजी जब बाहर आता है तो देखता है कि दोनों अंकल और सुशाओ साथ में सोए हुए हैं। अब इसके बाद लिंजी भी उसको उठाकर अपने साथ टेबल पे बिठा लेता है पढ़ने के लिए। तो वह कहने लगती है कि मैं सोई नहीं हुई थी बल्कि पढ़ रही थी। तो फिर लिंजी उससे कहने लगता है कि चलो देखता हूँ कि तुम्हें क्या क्या आता है। ये कहकर जब उससे एक क्वेश्चन पूछने लगता है तो वह कहने लगती है कि अभी मैंने इंग्लिश की रिवीजन नहीं की। तो वह कहता है कि ये तो केमिस्ट्री है, वो भी केमिकल फॉर्मूला। ये देखकर वो कहने लगती है कि पर इसमें इतनी एबीसी क्यों है? लिंजी तो अपना सर ही पकड़ कर बैठ जाता है, कहने लगता है कि तुम अपनी बाकी की बुक्स को भी ले आओ, मैं तुम्हें अब सारा ही पढ़ाऊंगा स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। जब लिंजी उसको समझा रहा होता है ये देखकर सुशाओ तो उसे देखती की देखती रह जाती है। वो कहने लगता है कि तुम मेरी तरफ क्या देख रही हो, बुक्स की तरफ देखो। सुशाओ कहने लगती है कि तुम तो इंटरटेनर हो ना, तो तुम्हें ये पढ़ना लिखना कैसे आता है और पढ़ाई में भी इतने अच्छे हो। तो वह कहने लगता है कि हाँ मैं बहुत सी चीजों में अच्छा हूँ। सुशाओ तो उसे देखकर स्माइल कर रही होती है तो लिंजी भी उसको अपने नोट्स वगैरह दे देता है कि तुम इन नोट्स से अपने पेपर्स की तैयारी कर सकते हो। अब वो लिंजी के नोट्स लेने के बाद सोचने लगते हैं कि लिंजी ने मुझे अपने एक इम्पोर्टेंट नोट्स दे दिए हैं तो इसका मतलब मुझे पढ़ना चाहिए। अगर मैंने ना पढ़ा तो कितना एम्बेरस होगा ना कि मैंने इसके नोट्स भी लिए और फिर भी नहीं पढ़ा। और इधर हमें मॉर्निंग में मैम दिखाई जाती है जो स्कूल की तरफ जा रही होती है तो अंकल पीछे से आ जाते हैं अपनी ट्राईसाइकिल को लेकर। मैम से बातें वगैरह कर रहे होते हैं पर मैम कह रही होती है कि मेरे पास टाइम नहीं है, तो वो भी कह देते हैं कि मैं आपको छोड़ देता हूँ। ये बात सुनकर मैम वहीं पर रुक जाते हैं और सुशाओ के अंकल भी उनको अपनी पिछली वाली सीट निकाल कर दिखा देते हैं कि आप यहाँ पर बैठ जाओ। अब मिस भी उनके साथ बैठकर स्कूल की तरफ जाने लगती हैं। अब जब मिस स्कूल के स्टाफ रूम में होती है तो उनके लिए खाना और फ्लावर आता है। ये देखकर मिस तो बहुत खुश थी और खाना जब ओपन कर रही होती है तो सुशाओ भी उनके पास से निकल आई थी और कहने लगती है कि ये आपका कौन सा फ्रेंड है जो आपको पिछले दो हफ्तों से खाना भेज रहा है। मैम तो उसे कुछ भी नहीं बताती और कहने लगती है कि तुम अपना यहाँ पर काम कर रही हो ना, तो चुप करके काम करो। ये सुनते साथ ही सुशाओ दोबारा से नीचे होकर बैठ जाती है। इधर अंकल जो खाना भेजने के बाद काफी खुश हो रहे होता है, कह रहे होते हैं कि दिल का रास्ता हमेशा पेट से होकर गुजरता है और मैं भी उसके दिल में जगह बना ही लूंगा। अब सुशाओ जो क्लास में भी सो रही होती है तो लिंजी उसको हाथ लगाकर उठा देता है। वो उठते साथ कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं सोई नहीं हुई थी, मैं तो पढ़ रही थी। ये कहकर जैसी बुक पकड़ती है तो उल्टी बुक पकड़ी होती है। ये देखकर लिंजी उसकी बुक को सीधा करता है।
अब दोनों जब स्कूल से वापस घर की तरफ जा रहे होते हैं तब भी लिंजी उसको पढ़ा ही रहा होता है और सुशाओ को जब कुछ नहीं आ रहा होता तो वो उसे मारने को भी पड़ता है, पर ज्यादा जोर से नहीं मारता बल्कि हल्का सा मार के वहाँ से चला जाता है। अब घर आने के बाद दोनों जब फिर से साथ में बैठकर पढ़ रहे होते लिंजी उसको पढ़ा रहा होता है। ये देखकर सुशाओ जल्दी से उसके कंधों को दबाने के लिए आ जाती क्योंकि लिंजी काफी थक चुका था। पहले तो वो दबाने नहीं दे रहा होता अपने कंधों को, पर जब सुशाओ उसे पकड़ ही लेती है तो वो उसे कुछ भी नहीं कहता और सुशाओ अपनी चालाकी दिखाने लगती है। पहले तो उसकी गर्दन तोड़ने पर आ जाती है दूसरी तरफ करके और फिर जैसे अपनी तरफ करती है तो दोनों एक दूसरे के काफी क्लोज हो चुके थे, इसलिए दोनों ही एक दूसरे से नर्वस हो जाते हैं। जल्दी से सुशाओ अपनी जगह पर बैठ जाते हैं और कहने लगती है कि टाइम खत्म हो गया। अब जब सुशाओ रूम में जाकर पड़ी होती है तो बाहर आकर लिंजी को काम दिखाने लगते हैं, पर इतने में देखती है कि लिंजी तो वहाँ टेबल पे बैठा हुआ सोया हुआ था। ये देखकर वो भी वहीं पर जाकर बैठ जाती है, उसको काफी क्लोज से देख रही होती है और कह रही होती है कि ये प्यारा है पर थोड़ा सा कोल्ड है। पर फिर उसके कानों में हेडफोन्स लगे देखकर कहने लगती है कि ये क्या सुनता रहता है, जरा मैं भी तो सुनो। एक उसके कान से उतार कर अपने कान में लगाकर जब सुनने लगती है तो पता लगता है कि वो उसके बचपन की ही वॉइस सुन रहा था, जिसे सुनकर वो कहने लगते है कि ये तो मेरी वॉइस लग रही है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि जब पहली बार लिंजी इसके घर पर आया था तो तब लिंजी को मोमो के नेम से बुलाया जाता था और सुशाओ को भी यही नाम पता था, इसलिए उसको इस बात का पता ही नहीं चला कि लिंजी वही लड़का है। अब उसने तो लास्ट टाइम पर एक कैसेट लेकर आई, उसमें रिकॉर्ड करके ये दे दिया कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ और बड़े होकर तुमसे ही शादी करूंगी। अब ये बात सुनने के बाद सुशाओ को तो यकीन ही नहीं आ रहा होता कि उसने ये बात बोली थी और बचपन में ये भी बोल दिया कि मैं तुमसे ही शादी करूंगी, मैं कितनी पागल थी। इतने में लिंजी की आंख खुल जाती है और लिंजी जैसे ही सुशाओ को लगाए हुए देखता है तो वह जल्दी से उसको उतार कर बंद करने लगता है। अब सुशाओ सोचे होते हैं कि बचपन की चीज थी वो बचपन में रहने दो, मैं क्यों अब मानूं कि वो मैंने बोला था। उधर लिंजी सोच रहा होता है कि ये सोच रही होगी कि मैं इसके बचपन की वॉइस को क्यों सुनता रहता हूँ। अब लिंजी भी पहला स्टेप ले लेता है पूछने का कि तुमने क्या सुना, तो वह कहने लगती है कि क्या सुना, मैंने तो कुछ भी नहीं सुना। अब लिंजी तो परेशान सा हो जाता है कि ये क्यों नहीं मारी कि ये वो थी, पर वो उससे और भी कहने लगता है कि वो एक छोटी सी बच्ची की वॉइस थी, क्या तुम्हें वो सुनी सुनी नहीं लग रही। लिंजी कहने लगती है कि मैंने क्यों सुनी होगी, ये तुम्हारी चीज है तो मुझे क्या पता। ये कहकर जल्दी से रूम में भाग जाती है। अब सुशाओ भी जिनके घर पर आकर उसे बता देती है कि मोमो ही लिंजी है, तो वह कहने लगती है कि मोमो कौन। फिर उसे याद आता है कि सुशाओ का एक बचपन का फ्रेंड था जो उनके घर पर अक्सर आया करता था। लिंजी कहने लगती है कि उसने मेरे कितने बुरे बुरे फेस देखे हैं, पता नहीं अब मेरे बारे में क्या सोचता होगा। तो जिन कहते हैं कि अब तुम्हारे पास मौका है, तुम उसके आगे अपनी एक अच्छी इमेज बना लो। तो सुशाओ कहने लगते हैं कि मैं क्यों ऐसा करूंगी। जिन कहते हैं कि तुम उसके बारे में इतना तो सोचे तो इसका मतलब तुम्हारे दिल में उसकी कोई ना कोई तो जगह होगी। सुशाओ कहने लगती है कि तुम हमेशा मुझे एम्बेरस क्यों करती रहती हो, मेरी बातों को क्यों पकड़ती हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। पर जिन कहते हैं कि बेस्ट ऑफ लक सुशाओ। अब सुशाओ को स्कूल में भी जहाँ लिंजी नजर आता है वो लिंजी के सामने से भाग जाते हैं क्योंकि उसे हर वो बातें याद आ रही होती है जो उसने बचपन में लिंजी को बोली थी।
यहाँ तक कि वो एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज भी आ रहे थे हर एक स्टेप पर। अब सुशाओ जिस एग्जाम के लिए तैयारी कर रही थी वो एग्जाम भी आ जाता है। सुशाओ सभी के साथ क्लास में एग्जाम दे रही होती है। अब एग्जाम के बाद इनका रिजल्ट भी आ गया था जो मैम बताने लगी थी। वो तो सबसे पहले ये बता देती कि क्लास में कोई भी बच्चा फेल नहीं है बल्कि सभी पास है। ये सुनते साथ ही फैंग इतना खुश हो जाता है, हाथ खड़ा करके मैम से कहने लगता है कि मैं किसी को thanks कहना चाहता हूँ। तो मैम को लगता है कि मुझे thanks कहना चाहता है। तो मैम कहने लगती है कि नहीं नहीं ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है। पर फैंग तो मैम की तरफ जाते हुए जिन की तरफ यूटर्न ले लेता है और उसे कहने लगता है कि मैं तुम्हारा सारी जिंदगी एहसान उतारता रहूंगा, तो मुझे इस चीज के लिए परमिशन दो या ना दो। अब जिन जब ये बात सुनती है तो वो तो अपना मुंह छुपा रही होती है कि ये लड़का क्या ही कर रहा है। अब इनके हॉलीडे स्टार्ट हो चुके थे, सभी साथ में काफी इंजॉय कर रहे होते हैं। सुशाओ और लिंजी जब दोनों साथ में बैठे होते हैं तो लिंजी से पूछा होता है कि तुमने फ्यूचर में क्या करना है, तो वह कहने लगता है कि मैं शॉप चलाऊंगी। लिंजी कहता है कि क्या तुमने फ्यूचर के बारे में कुछ और प्लान नहीं किया, तो वह कहने लगती है कि हाँ मैं अभी एक प्लान कर रही हूँ। तो वह कहता है कि क्या प्लान, जिसपे वो अपनी वाटर गन दिखा देते हैं और कहने लगते हैं कि तुम पर पानी गिराने का। इन दोनों की मस्ती वगैरह स्टार्ट ही हो जाती है। तो इतने में वहाँ पर युवा की भी एंट्री हो जाती है, जिसे देखकर लिंसी का तो मूड ही ऑफ हो जाता है। पर जैसे ही वो पीछे यूही को देखता है तो वो तो खुश हो जाता है, पर सुशाओ यूही को देखकर जेलस हो जाती है कि वो यहाँ पर क्या कर रही है। ये देखकर वो भी जल्दी से युवा को अपने साथ वहाँ से ले जाते हैं। पीछे यूही और लिंसी रह जाते हैं। यूही लिंसी से कहने लगती है कि मैं तुम्हें सुशाओ की अटेंशन बता सकती हूँ कि वो किस तरफ है। तो कहने लगता है कि thanks, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अब सब भी बैठकर साथ में आइसक्रीम वगैरह और इंजॉय कर रहे होते हैं और सोचते हैं कि हमें और भी एडवेंचर्स वगैरह करने की जरूरत है। तो यूही कहने लगती कि कैसे एडवेंचर, तो ये लोग एक स्टोरी बताने लगते हैं कि यहाँ विलेज में एक हॉन्टेड हाउस है और कहा जाता है कि उसमें एक रूम विशिंग रूम भी है, वहाँ पर जाकर जो भी विश करो वो आपकी पूरी होती है, तो हमें भी वहाँ पर जाना चाहिए। ये सोचकर वहाँ पर सभी पहुँच तो जाते हैं और उस घर का डोर खुद ब खुद इनके लिए ओपन होता है, जिसे देखकर सभी डरे होते हैं। पर जिन सबसे ज्यादा बहादुर होती है जो सबके आगे आगे जा रही होती है और बाकी सब उसके पीछे आने लगते हैं। पर यूही तो कुछ ज्यादा ही लिंसी के साथ फ्री हो रही थी। लिंसी को तो उसका फ्री होना ज्यादा पसंद नहीं आ रहा था, पर वो तो सुशाओ को जेलस फील करवाने की ट्राई फुल कर रही होती है। अब जब ये लोग अंदर जाते हैं तो एक डॉल को देखकर सभी ऐसे डर जाते हैं कि पता नहीं क्या ही देख लिया। पर इन्होंने बोला होता है कि हमें एक दूसरे से सेपरेट नहीं होना, पर फिर भी जब सेपरेट हो जाते हैं तो युवा को एक गोश्त नजर आती है, जिसे देखते ही वो डर कर वहाँ से भाग जाता। वो गोश्त कोई और नहीं बल्कि जिन थी और उसके आसपास में फैंग वांग और सुशाओ भी बैठी थी जो इससे ये सब कुछ करवा रही थी। अब इधर यूही जो लिंसी के साथ होती है तो लिंसी का नेम लिया जाता है। ये सुनते ही यूही तो काफी डर जाती है और लिंसी के साथ चिपक जाती है। लिंसी उसको साइड पर कर रहा होता है, पर यूही कहने लगती है कि पीछे तो देखो कि हमें कौन देख रहा है, और पीछे से कोई और नहीं बल्कि सुशाओ देख रही थी, जो ये देखकर वहाँ से गुस्सा होकर चली जाती है। ये देखकर लिंसी से रहा नहीं जाता, वो भी सुशाओ के पीछे भागता है। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।